हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे यूपी की फेमस और पारंपरिक रेसिपी जिसे nimona कहते हैं। यह सर्दियों में बनने वाली सिंपल से मसाले यानी हरे मसालों से बनने वाली बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी है। यह सब्ज़ी रोटी, चावल, पराठे के साथ खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने लिया है 400 ग्राम हरे फ्रेश मटर। आधे से ज़्यादा मटर को हम अलग कर लेंगे। यह ज़्यादा भाग वाला मटर हम मिक्सर जार में डाल देंगे और इसी में डाल देंगे दो से तीन चम्मच पानी। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, बस दो से तीन चम्मच हम डाल देंगे ताकि आसानी से ये ग्राइंड हो सके। मटर को ज़्यादा महीन भी नहीं पीसना है और ज़्यादा दरदरा भी नहीं पीसना है। आप देख सकते हैं, बस इसी तरह का हमें चाहिए। तो इसे अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे सारे मटर को। बाकी के जो मटर हमने निकाले हैं उसे हम बाद में यूज करेंगे। तो अब हम लेंगे धनिया पत्ता। धनिया पत्ता को हम अच्छे से धो लेंगे। तो एक मुट्ठी के करीब धनिया पत्ता है। साथ ही मैंने लिया है तीन हरी मिर्च। आप अपने तीखे के हिसाब से मिर्ची डाल सकते हैं। एक छोटा टुकड़ा अदरक का, आठ लहसुन की कलियाँ और थोड़े से मेरे पास ये लहसुन हरी पड़ी हुई थी तो अब मैं इसको भी डाल दूँगी। आप चाहें तो सूखा लहसुन न डालकर केवल हरे लहसुन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सबको हम पीसेंगे तो सब सारे मसालों को डालेंगे ग्राइंडर जार में। सारे मसाले डालने के बाद डालेंगे हम थोड़ा सा पानी और इसे हम पीस लेंगे। मैंने लिया है दो आलू, इसको छोटे-छोटे काट लिए हैं और इसको अच्छे से धो लिए हैं और एक टमाटर लिया है, इसे हम बाद में यूज करेंगे। तो चलते हैं अब बनाने के प्रोसेस में। तो मैंने यहाँ कढ़ाई में तेल डाला है, चार से पाँच चम्मच तेल मैंने सरसों का लिया है। आप चाहें तो जो भी तेल खाते हैं उसमें बना सकते हैं। तो इसे हम तीन से चार मिनट तक आलूओं को अच्छे से फ्राई करके निकाल लेंगे और उसी तेल में हम जो हमने ग्राइंड करके रखा था हरे मटर उसको हम भून लेंगे। तो चलिए अब इसमें हम मटर को डाल देते हैं जो हमने पीस करके रखा हुआ था। मटर भूनते समय कढ़ाई में बहुत चिपकता है, लेकिन हमें इसी तरह से पौनी से छुड़ाते हुए मटर को भून लेना है मीडियम टू हाई फ्लेम पर, ताकि हमारा मटर अच्छे से भून जाए और इसमें अच्छी सी सौंधी सी खुशबू जब आने लगे तो समझिए कि हमारा मटर भून चुका है। तो आधे से ज़्यादा मटर मैंने पीस कर डाला है और थोड़ा मटर मैंने जो निकाला था ऐसे ही डाल दिया है इस सब्जी में। इससे स्वाद बहुत बढ़िया आता है सब्जी का। ज़्यादातर लोग यही कहते हैं कि दादी मम्मी ये सब्जी बनाती हैं, वैसी सब्जी हमारी नहीं बनती है। तो फ्रेंड्स यही वह ट्रिक है कि वो मटर को अच्छे से भूनते हैं जब तक कि सौंधी सौंधी सी मटर की खुशबू ना आने लगे। तो आप मटर को बढ़िया से भूनेंगे तो आपका भी nimona बहुत अच्छा बनेगा। तो अब हमारा मटर भून चुका है, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। उसी कढ़ाई में हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल क्योंकि अब हमें मसाले भी भूनने हैं। तो जो हम मसाले हरे धनिया, मिर्ची, लहसुन ये सब पीस के रखे थे, इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसे हम एक बार चला देंगे एक मिनट तक। फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। अब इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच से भी कम हम डालेंगे गरम मसाला। तो फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और हम मसाले ऐड करते समय तो आधी छोटी चम्मच से भी कम हमने देखिए गरम मसाला डाल दिया। इसे एक बार हम फिर चला देंगे। आप चाहें तो तड़के के लिए बड़ी या फिर आधी छोटी चम्मच मेथी दाना भी डाल सकते हैं, इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है सब्जी का। तो अब हम डालेंगे जो हमने एक टमाटर लिया था छोटा वाला, तो इसमें हम काट कर टमाटर को डाल देंगे। इसमें ज़्यादा टमाटर नहीं पड़ता है, इतना टमाटर एक काफ़ी है। तो दो मिनट हम इसे चलाते रहेंगे मीडियम फ्लेम पे ताकि मसाले हमारे अच्छे से भून जाए। और फिर हम डालेंगे भुना हुआ मटर। तो सबसे पहले अब हम मसाले हम भून चुके हैं, अब इसमें हम भुना हुआ मटर ऐड करेंगे। अब हम भुना हुआ मटर डाल देंगे, इसे डालकर चला देंगे, पानी डालेंगे। तो सबसे पहले इसे हम चला लेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। तो देखिए इसी तरह से लगातार हमें चलाते रहना है सब्जी को, ताकि मसाले और मटर हमारे अच्छे से मिल जाए। फिर हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन गिलास पानी डाला है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो एक बार हम पानी डालकर इसे चला देंगे, फिर हम देख लेंगे ग्रेवी गाढ़ा पतला जैसा आपको चाहिए उसी हिसाब से आप पानी डालिएगा। इसे एक बार फिर हम चला देंगे और तले हुए आलू भी डाल देंगे और इसे ढककर चार से पाँच मिनट तक हम पकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। तो चार से पाँच मिनट तक इसे हमें ढककर और पकाना है ताकि सब्ज़ी और हमारे आलू मसाले सब अच्छे से पक जाएं। तो देखिए मैंने इसको ढक दिया है चार से पाँच मिनट के लिए। अब हम चार से पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाएंगे और हमारी सब्ज़ी देखिए बनकर के तैयार है। और अब हम क्या करेंगे कि गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे आप गर्मा गर्म सर्व करें, रोटी चावल के साथ, पराठा के साथ खाइए। बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है सब्ज़ी। तो फ्रेंड्स मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक बनाएं, एंजॉय करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तब तक के लिए बाय बाय।